साहस, सरोकार।
चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं, मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ में देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक। नमस्कार, मैं हूं अर्चना, आप देख रहे हैं prime tv. Prime tv के सभी दर्शकों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। ऐसे ही न जाने कितने जोशीले गीतों और नारों के साथ अंग्रेजी हुकूमत से लड़ते हुए भारत माता के वीर सपूतों ने आज़ादी के लिए अपने प्राणों की कुर्बानी दी। इन कुर्बानियों के दम पर हमें अंग्रेजों की गुलामी से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मिली। आज भारत के अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस जश्न के लिए दिल्ली का ऐतिहासिक लाल किला पूरी तरह से सजा धजा तैयार था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लगातार ग्यारहवीं बार लाल किले पर झंडा फहराया। दिल्ली के ऐतिहासिक लाल किले पर खास तैयारियां की गई थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां से लगातार ग्यारहवीं बार देश को संबोधित कर रहे थे। पूरा देश अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को धूमधाम से मनाने की तैयारियों में जुटा। हर जगह तिरंगा लहरा रहा है और सबके मन पर देशभक्ति का जुनून छाया है। इस मौके पर स्कूल, कॉलेज और कई दफ्तरों में कई तरह के आयोजन भी किए जाते हैं। अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। ये आप टीवी स्क्रीन पे कुछ खास तस्वीरें देख रहे हैं, जहां पे अलग-अलग राज्यों के सी एम ने झंडारोहण किया। आपको बता दें कि उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी ने भी ध्वजारोहण किया, त्रिपुरा के सी एम माणिक शाह ने किया। गुवाहाटी की तस्वीर आप देख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर, जहां पे हेमंत विश्व शर्मा ने भी ध्वजारोहण किया और जनता को संबोधित किया। केरल के सी एम पिनराई विजयन ने भी ध्वजारोहण किया और जनता को संबोधित किया। इसके साथ हरियाणा की तस्वीर आप देख रहे हैं, ये मनमोहक तस्वीर जहां के सी एम ने ध्वजारोहण करने के बाद सभी को अपने वचनों से प्रोत्साहित कर दिया। महाराष्ट्र के सी एम एकनाथ शिंदे की ये तस्वीर देख रहे हैं आप, जिन्होंने ध्वजारोहण किया और सारा मैं आज पूरा देश देशभक्ति के रंग में रंगा हुआ है। देश आज अपना अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। बता दें कि पूरा देश हर्षोल्लास के साथ भक्ति में डूबा नजर आ रहा है।
चारों तरफ तिरंगे लहरा रहे हैं। आज अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस पूरा देश मना रहा है। पूरे देश में उत्साह का माहौल है। हर ऐतिहासिक और महत्वपूर्ण इमारत आज़ादी के रंग में रंग चुकी है, लेकिन सबकी निगाहें प्रधानमंत्री पर थी, जिन्होंने ग्यारहवीं बार लाल किले की प्राचीर से देश को संबोधित किया। पीएम ने कई बड़े ऐलान किए। उन्होंने सेकुलर सिविल कोड की बात कही तो कहीं बांग्लादेश में हिंदुओं की सुरक्षा पर भी बोला। अपने संबोधन में पीएम मोदी ने मेडिकल में पिछहत्तर हजार सीटें बढ़ाने का भी ऐलान किया। इसके अलावा पीएम मोदी ने मनमोहक भाषण दिए, जिसके बाद वो कई जगह भाव विभोर भी हो गए। उन्होंने कहा कि मेरा हर पल देश के लिए समर्पित रहता है, मेरा कण कण मां भारती के लिए समर्पित है। तीसरे कार्यकाल में तीन गुना गति से वो काम करने की जिम्मेदारी बता रहे थे। उन्होंने कहा कि आपने मुझे जो भी जिम्मेदारियां दी हैं उन्हें मैं पूरा करूंगा। मैं चुनौतियों से डरता नहीं, आपके बेहतर भविष्य के लिए काम करता रहूंगा। इसके साथ पीएम मोदी ने वन नेशन वन इलेक्शन पर भी बोला। पीएम मोदी ने कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए देश को आगे आना होगा। भारत की प्रगति के लिए इस सपने को पूरा करना होगा। उन्होंने सभी पार्टियों से अपील की है कि सभी पार्टियां आगे आएं। आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं देश के अलग अलग हिस्सों की वो तस्वीरें जहां सुबह से ही रंगारंग कार्यक्रम चल रहे थे, ध्वजारोहण का कार्यक्रम किया। टीवी स्क्रीन पे आज कुछ तस्वीरें देख रहे हैं जहां प्रधानमंत्री ने लाल किले के प्राचीर से सबको संबोधित किया और लाल किले पे ध्वजारोहण किया। इसके साथ ही यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी विधानसभा में ध्वजारोहण किया। इसके बाद आपको दिखाते हैं एक ऐसी तस्वीर जहां पे डीएम सूर्यपाल गंगवार ने भी डीएम हाउस में ध्वजारोहण किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान और आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने भी ध्वजारोहण किया। इसी पे आगे जानकारी देने के लिए हमारे सम, हमारे साथ अंजनी निगम हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वरिष्ठ पत्रकार। सर, पहले तो independence day की आपको बहुत बहुत बधाई। पूरा देश आज अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, क्या कहना चाहेंगे आप इस पे?
देखिए, आज तो अगर चर्चा होगी तो केवल प्रधानमंत्री के भाषण पर की जाएगी, क्योंकि प्रधानमंत्री ने, जैसे एक बात आपने अभी अपनी बातचीत में कही कि पचहत्तर हजार मेडिकल सीटें बढ़ाने की बात कही, बहुत अच्छी बात है।
जी जी।
देश को अधिक से अधिक डॉक्टर मिलेंगे तभी देश के एक सौ चालीस करोड़ लोगों के स्वास्थ्य की चिंता और उनको स्वस्थ रखा जा सकेगा। जो देश के नागरिक, जिस देश के नागरिक स्वस्थ होते हैं तो वो देश अपने आप स्वस्थ होता है, प्रगति करता है, आगे बढ़ता है।
जी।
लेकिन मैं एक बात कहना चाहूंगा कि सीटें जरूर बढ़ रही हैं, डॉक्टर्स बढ़े, बहुत अच्छी बात है। अस्पतालों के अंदर संसाधनों की क्या स्थिति है? अक्सर आपका चैनल या तमाम न्यूज़पेपर्स या दूसरे चैनल्स दिखाते रहते हैं कि अस्पतालों में इंस्ट्रूमेंट ही नहीं है, अगर इंस्ट्रूमेंट हैं तो वो चल नहीं पा रहा। प्रधानमंत्री को जी को चाहिए कि वो इसके साथ उसका मैकेनिज्म भी विकसित करें। नंबर दो, प्रधानमंत्री ने अगर पचहत्तर हजार डॉक्टर्स की सीटें बढ़ाने की बात कही, ये एक अच्छी बात है, लेकिन पश्चिम बंगाल में हमारी डॉक्टर कैसे सुरक्षित रहे जो नाइट ड्यूटी करती है, इसकी भी चिंता की जानी चाहिए।
जी। इसके ऊपर भी प्रधानमंत्री ने बोला कि आगे ऐसी तरह की घटनाएं ना हो, इसके लिए भी को कठोर नियम बनाए जाएंगे और ऐसे दोषियों को सजा भी दी जाएगी।
प्रधान हाँ, निश्चित रूप से निश्चित रूप से होना चाहिए।
जी।
और मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि चूंकि पश्चिम बंगाल में विपक्ष की सरकार है, इसलिए जो इंडी गठबंधन है देश के अंदर, उसने उतना मुखर होकर उस घटना का विरोध नहीं किया जितना करना चाहिए।
जी।
मुझे लगता है कि राजनीतिक दलों को अपनी राजनीतिक सीमाएं छोड़कर मानवीय संवेदनाओं को ऊपर रखना चाहिए, तभी काम चलेगा।
जी।
वो चाहे पश्चिम बंगाल हो, चाहे कर्नाटक हो या कोई और प्रांत, मैं कह रहा हूँ उत्तर प्रदेश के अंदर भी अगर ऐसी घटना होती है तो निश्चित रूप से निंदा की जानी चाहिए और ऐसे दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए।
जी।
नंबर दो, हम अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें दस मिनट इस बात पर भी विचार करना चाहिए कि बीते सतहत्तर साल हमने कैसे बिताए। क्योंकि देश का स्वतंत्रता दिवस है तो देश के बारे में चिंता करनी चाहिए। क्या हम आजादी जिस लिए पाई थी, जिसके लिए तमाम लोगों ने बलिदान दी, आपने अभी थोड़ी देर पहले काकोरी कांड से जुड़ी हुई एक रिपोर्ट दिखाई,
जी।
क्या काकोरी की घटना पैसा लूटने के लिए हुई थी? नहीं, वास्तव में वो काकोरी की घटना क्रांतिकारियों ने दो उद्देश्यों से की थी। नंबर एक तो वो जो पैसा मिलेगा उससे हम शस्त्र खरीदेंगे और फिर अंग्रेजों से मुकाबला करेंगे। नंबर दो, अंग्रेजों को एक चुनौती दी थी कि देखिए आपकी चलती हुई ट्रेन पर भी हम कब्जा करके आपका खजाना लूट सकते हैं, इसलिए अब आपको सचेत हो जाइए और देश से अपना बोरिया बिस्तर बांधने की तैयारी कर लीजिए।
इन दो उद्देश्यों के लिए ये घटना की गई थी और उसका परिणाम भी सार्थक हुआ कि।
जी जी
और तीसरी बात मैं कहना चाहूंगा कि जिसको हम लोग अठारह सौ सत्तावन को पहली क्रांति कहते हैं, वास्तव में देश के अंदर छुटपुट छुटपुट क्रांतियां पहले से होने लगी थी। आज प्रधानमंत्री ने भी बिरसा मुंडा का उल्लेख किया, जो आदिवासी थे, जिनको भगवान के रूप में पूजा जाता है। आदिवासी लोग आज भी उनको भगवान के रूप में पूजते हैं और इस साल उनकी डेढ़ सौवीं जयंती मनाई जानी है। वास्तव में उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के भी बहुत पहले अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाई थी। तो ये आवाज दबी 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 उठती रही, जिसके ये परिणाम स्वरूप पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस हुआ। लेकिन एक बात है और वो जो मैं कहना चाहूंगा कि वास्तव में ये पूरी आजादी नहीं मिली। हम लोगों ने सपना देखा था अखंड भारत, जिसमें अफगानिस्तान भी हमारा हिस्सा हुआ करता था, नेपाल भी हमारा हिस्सा हुआ करता था, श्रीलंका भी हमारा हिस्सा था, बांग्लादेश भी हमारा हिस्सा था, म्यांमार भी हमारा हिस्सा था, वो नहीं मिला।
जी,
और सच ये है कि भारत भूखंड एक ऐसा भौगोलिक ढांचा है यहाँ का कि इन दोनों देशों की जो भौगोलिक स्थितियां हैं वो एक दूसरे को जोड़ती हैं। ठीक है, आज राजनीतिक रूप से सब लोग अलग हो गए, लेकिन अगर हम सब मिलकर ये तय कर लें कि हमें कुछ मिनिमम कॉमन प्रोग्राम पर हमको एक साथ रहना, तो निश्चित रूप से ये एक महाशक्ति बनके भारतीय महाद्वीप जो है ये एक महाशक्ति बनके विश्व में उभरेगा और निश्चित रूप से विश्व का नेतृत्व अभी भी हम करना शुरू कर चुके हैं, लेकिन हम तब नेतृत्व करें।
जी निगम जी, इसके लिए प्रधानमंत्री ने अब इसके लिए प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में वन नेशन वन इलेक्शन का भी जिक्र किया और सभी पार्टी के नेताओं को बोला कि सभी को आगे एक साथ आना चाहिए।
हाँ देखिए, वन नेशन वन इलेक्शन की बात तो अपनी जगह सही है, लेकिन वास्तव में प्रैक्टिकली इसके लिए बड़ी दिक्कतें आने वाली।
जी,
अब उसके लिए संविधान में कुछ संशोधन करने पड़ेंगे, क्योंकि एक नियम है कि जिस राज्य का कार्यकाल पूरा हो गया है उसको छह माह के अंदर चुनाव करा लेना चाहिए।
जी।
अब अगर हम एक साथ कराना चाहेंगे वन नेशन वन इलेक्शन, तो किसी राज्य का चुनाव एक महीने एक साल बाद होगा, किसी का एक महीने बाद होगा, और हो सकता है किसी राज्य का चुनाव एक महीने पहले ही कर लिया जाए, तब वो हो पाएगा। तो इसके लिए संविधान में संशोधन करना होगा और संशोधन के लिए ही प्रधानमंत्री ने आह्वान किया है कि सारे विपक्षी दल इस मसले पर एक साथ आ जाए, उनको आना ही चाहिए, आना ही हो।
जी इसके लिए प्रधानमंत्री का ये भी कहना, प्रधानमंत्री ने सिविल कोड का भी इसमें जिक्र किया था।
एक बात मैं और कहना चाहूंगा, माफ करिए जी, हाँ,
उन्होंने बताया कि अभी तक जो था सांप्रदायिक सिविल कोड था, जरूरत देश को है सेक्युलर सिविल कोड की। इस पे क्या कहना चाहेंगे?
अब देखिए, सेकुलर का की परिभाषा लोग अलग अलग ढंग से करते हैं।
जी
सेकुलर को अंग्रेजी अनुवाद अगर किया जाए, अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद, तो उसको कहते हैं धर्मनिरपेक्ष। मेरा मानना है कि धर्मनिरपेक्ष कुछ होता ही नहीं। धर्म क्या है? जैसे आप एंकरिंग कर रहे हैं, आप अच्छे से एंकरिंग करेंगे, ये आपका धर्म है।
जी।
मुझे आपने आमंत्रित किया इंडिपेंडेंस डे पर बोलने के लिए, मैं वो धर्म ठीक से निभाऊं, ये आवश्यक है। ये जिसकी बात कर रहे हैं यूनिफाइड सिविल कोड, वास्तव में जब हमारा देश एक है, हम वन नेशन वन इलेक्शन की बात कर रहे हैं, तो वन लॉ की बात क्यों नहीं कर रहे? भारत में हम क्यों किसी को अलग समझते हैं? उनको मुख्य धारा में क्यों नहीं आगे आना चाहिए? निश्चित रूप से आगे आना चाहिए। और मुझे लगता है कि सारे देश के लोग एक जैसे कानून के साथ आ जाएंगे तो निश्चित रूप से देश और भी तेजी से तरक्की करेगा, ये मेरा विश्वास।
जी। निकम जी, देश आज अपना स्वतंत्रता दिवस का अठहत्तरवां सालगिरह मना रहा है, ऐसे में आप देशवासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, देशवासियों को तो मैं संदेश की बात मैं बोलूंगा, लेकिन उसके पहले मैं एक बात कहना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री ने आज एक बहुत अच्छी बात कही।
जी
अभी हाल में बांग्लादेश में दस दिन पहले कुछ उपद्रव हुए,
जी।
उसमें वहां के अल्पसंख्यकों को पीड़ित किया गया, कुछ लोगों को मारा गया, उनके यहाँ हमले हुए, उनके पूजा स्थलों पर हमले हुए। ये क्या कहाँ कहाँ से जायज? प्रधानमंत्री ने एक ट्वीट जरूर किया था, लेकिन आज उन्होंने पहली बार लाल किले के प्राचीर से उस पर बोला भी।
जी।
बहुत अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि वहां पर अल्पसंख्यक यानी हिंदू समाज, उसके साथ जो कुछ हुआ है वो उचित नहीं है, निश्चित रूप से उनकी सुरक्षा की जानी चाहिए। और मुझे लगता है कि देखिए, जनबल के आगे सरकारें भी झुकती है। वहां के हिंदुओं ने जब सामूहिक रूप से प्रदर्शन किया, सड़कों पर निकले और उन्होंने अपनी सुरक्षा मांगी, तो वहां की जो अंतरिम सरकार है उसने भी माफी मांगी और कहा कि उस दिन जो कुछ भी हुआ वो अच्छा नहीं हुआ, हम सरकार की तरफ से माफी मांगते हैं। ऐसी ही पहल होनी चाहिए। घटना हो गई तो हो गई, लेकिन घटना होने के बाद अगर सरकार की मंशा वहां की अच्छी है एक सवाल और उठ रहा था कि शेख हसीना को भारत ने क्यों रख लिया अपने अंदर, नहीं रखना चाहिए।
जी।
इसको लेकर विपक्ष के कुछ लोगों ने सवाल भी खड़े किए। अरे भाई, क्यों नहीं रहना चाहिए? बांग्लादेश हमारा ही छोटा भाई है। परिस्थितियां ऐसी हुई कि वो घर उनका अलग हो गया, वो खाना बनाने लगे अलग, खाना खाने लगे, अपनी कमाई करने लगे। लेकिन अगर हमारे ही परिवार के लोग हैं और हमारा परिवार अगर विपदा में है तो हम क्यों नहीं उसको अपने घर में रखेंगे, निश्चित रूप से रखेंगे।
लेकिन निगम जी, शेख हसीना को भारत में लाना, क्या कहीं ना कहीं ये नहीं लगता कि भारत के लिए जो संकट मंडराया हुआ है वो इसी वजह से है क्योंकि उनको यहाँ रखा गया, क्योंकि जहाँ पे उन्हें उम्मीद थी उन देशों ने तो उनको अपने यहाँ आने से मना कर दिया है।
हाँ, लेकिन देखिए, सबसे पहले उन्होंने चुना कौन सा देश जाने के लिए?
जी
भारतवर्ष। सबसे पहले उन्होंने जो फ्लाइट ली वहां से बांग्लादेश से, वो फ्लाइट हमारी सीधे भारत में आके रुकी।
जी
क्या वजह उसकी? उनको मालूम था कि भारत एक ऐसा देश है जो बहुसंख्यकों की चिंता भी करता है, अल्पसंख्यकों की चिंता भी करता है, अपने पड़ोसियों की चिंता भी करता है। और मैं इसमें एक बात पौराणिक उदाहरण देना चाहूंगा रामचरित मानस का। रामचरित मानस में उदाहरण है कि जब विभीषण रावण से दुत्कार खाने के बाद राम के पास आए, उनके साथ जो वानर सेना थी, जो उनके सुग्रीव जी उनके मित्र भी थे, किष्किंधा के राजा भी थे, उन्होंने कहा भी कि जानी न जाए निशाचर माया, काम रूप के ही कारण आया।
जी।
तो श्री राम ने क्या कहा? शरणागत की रक्षा करना, और उन्होंने शरणागत की रक्षा की। और शायद यही वजह थी। देखिए, प्रधानमंत्री ने एक बात और आज कही कि भारत युद्ध नहीं करता है, युद्ध का देश नहीं है, शांति का देश है, बुद्ध का देश है।
जी।
वही बात आज से पौराणिक त्रेता युग की बात बताता हूं कि देखिए, जब राम ने रावण पर विजय प्राप्त कर ली, वो चाहते तो लंका को अपने राज्य में मिला लेते, अपने किसी भाई को वहां तैनात कर देते, लेकिन नहीं, उन्होंने विभीषण को वहां का राजा बनाया जो उनके ही सगे भाई थे, और विभीषण से कहा, ये सीख दी, भाई रावण बहुत पराक्रमी थे, बहुत बलवान थे, बहुत विद्वान थे, लेकिन वो धर्म के रास्ते से अलग हो गए थे, आप धर्म का रास्ता न छोड़िए। ये एक अच्छी चीज।
लेकिन निगम जी, बांग्लादेश में जो भी हुआ हिंदुओं के साथ, इनको मारा जा रहा था, उन पे जो भी अत्याचार, इसको लेके विपक्ष की तरफ से कभी कोई बयान जारी नहीं किया गया।
वो एक साधारण एक ट्वीट जारी किया राहुल गांधी और सबने कि निंदा करते हैं, नहीं, खुल के बताना चाहिए था उनको, क्योंकि वहां का जो अल्पसंख्यक समाज है वास्तव में उसका क्या कसूर था।
जी जी
अरे भाई, ये आंदोलन तो शुरू हुआ था छोटे से आरक्षण के विषय को लेकर। आरक्षण और वहां के हिंदू मंदिरों पे हमला, ये कहाँ का जायज है? इसकी तो खुल के निंदा करनी ही चाहिए और सबको करनी चाहिए।
जी।
मैं कहता हूं किसी आप फिलिस्तीन का झंडा लेके यहाँ पे प्रदर्शन कर सकते हैं, उनके फेवर में बयान दे सकते हैं, हमास के फेवर में बयान देते हैं, तो बांग्लादेश जो ठीक है आपका पड़ोसी देश है, उसकी चिंता आप क्यों नहीं कर रहे हैं? ये विपक्ष का ये कार्य निश्चित रूप से शर्मनाक है, निंदनीय है और इसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है।
जी जी निगम जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखा आपने, देश आज अपना अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। इसमें हमारे वरिष्ठ पत्रकार अंजनी निगम ने अपने अपने कुछ संदेश रखे थे, आपने सुना उनकी बातों को। बता दें कि आज लाल किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी को संबोधित किया और कुछ अहम मुद्दों पे सबको ध्यान भी कराया। इसके साथ उन्होंने कुछ कई नीतियां बताई उन्होंने कि आगे आगे आने वाले दिनों में क्या करना है। इसके लिए महिलाओं के खिलाफ अपराध पर भी उन्होंने बोला कि महिलाओं पे जो भी अपराध हो रहे हैं उन पे अब सख्त कार्रवाई की जाएगी। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
मैं घनश्याम लोधी लक्ष्मी हॉस्पिटल की तरफ से सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं देता हूं एवं अधिक से अधिक रक्तदान करें, जिससे जीवन की रक्षा हो सके। धन्यवाद।
मैं महेश मिश्रा, न्यू श्री सागर हॉस्पिटल, शादीपुर चौराहा फतेहपुर की तरफ से समस्त देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं।
नमस्कार, मैं राघवेंद्र सिंह स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में सभी नगरवासियों, जनपदवासियों एवं देशवासियों को हार्दिक बधाई देता हूं। मेरी सबसे अपील है कि पॉलीथीन का उपयोग कम करें, साथ ही अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखें। धन्यवाद।
सभी देशवासियों को आगामी पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। गाजियाबाद ट्रैफिक पुलिस की तरफ से हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग ट्रैफिक नियमों का पालन करेंगे।
जय हिंद। मैं डॉक्टर सचिन शर्मा, जिला अध्यक्ष आम आदमी पार्टी गाजियाबाद। आप सभी को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करें। सभी लोग पंद्रह अगस्त पर अपने घर पर तिरंगा झंडा फहराएं। जय हिंद।
उपेंद्र प्रताप सिंह उर्फ बड़कऊ सिंह, प्रधान प्रतिनिधि गुरवालिया करनालगंज गोंडा की तरफ से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
ब्रजेश कुमार सिंह उप निरीक्षक पुलिस चौकी भभुआ करनैलगंज गोंडा की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। रमेश कुमार निषाद प्रधान गौरा सिंगनापुर करनैलगंज गोंडा की तरफ से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। विपिन कुमार सिंह उर्फ दीपू भैया प्रधान प्रतिनिधि रामगढ़ करनैलगंज गोंडा की तरफ से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। ओ पी सिंह निरीक्षक जिला विद्यालय ललितपुर की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
Ghulam Nabi Khan M D Max Infraventures Private Limited Lucknow की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
अर्जुन चौधरी बी डी ओ सिसवा महाराजगंज की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आकाश सिंह वरिष्ठ समाजसेवी एवं पूर्व सभासद सिसवा बाजार महाराजगंज की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जितेंद्र चौधरी ग्राम प्रधान मधवलिया सिसवा महाराजगंज की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रेम शंकर गुप्ता ग्राम प्रधान चिउठा सिसवा महाराजगंज की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। सत्यप्रकाश तिवारी समाज सेवी एवं सदस्य सामाजिक संस्था पहल महाराजगंज की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
मैं मिर्ज़ापुर के समस्त वासी, महाविद्यालय परिवार के समस्त कर्मचारी बंध, अध्यापक बंधु और छात्र छात्राओं को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। मैं सबसे यह आह्वान करता हूं कि सब लोग भारत के लोकतंत्र को मिल करके मजबूत बनाएं, जिससे हमारा राष्ट्र विकसित होते हुए एक समृद्धशाली बन सके। मैं मिर्ज़ापुर के समस्त वासी, महाविद्यालय परिवार के समस्त कर्मचारी बंध, अध्यापक बंधु और छात्र छात्राओं को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। मैं सबसे यह आह्वान करता हूं कि सब लोग भारत के लोकतंत्र को मिल करके मजबूत बनाएं, जिससे हमारा राष्ट्र विकसित होते हुए एक समृद्धशाली बन सके।
शैलेश कुमार दुबे मंडल अध्यक्ष, जसवंत सिंह सरना मंडल उपाध्यक्ष, U P motor transport association Mirzapur की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज देश अपना अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी देशवासियों को संबोधित किया। लगभग अट्ठानवे मिनट का उनका पूरा ये भाषण रहा, जिसमें उन्होंने सभी देशवासियों को हर मुद्दे पर संबोधित किया। उन्होंने देश की महिलाओं की सुरक्षा को लेकर बात कही। इसके साथ ही उन्होंने विपक्ष पर भी बिना नाम लिए हमला बोला। पीएम मोदी ने कहा कि देश में कुछ लोग भ्रष्टाचार का जय जयकार कर रहे हैं, ये स्वस्थ समाज के चिंता की बात है। भ्रष्टाचारियों में डर का माहौल बनाना बहुत जरूरी है, उन पर कार्रवाई होती रहेगी। पीएम मोदी ने आगे कहा कि बांग्लादेश में जो कुछ हुआ वो चिंता की बात है। उम्मीद है कि वहां के हालात जल्द ही सामान्य होंगे। वहां के हिंदुओं की सुरक्षा को लेकर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बात कही। इसके अलावा उन्होंने कहा कि कुछ लोग देश की प्रगति नहीं कर देख सकते, ऐसे लोगों से देश को बच के रहना चाहिए जो सिर्फ अपना लाभ देखते हैं और निराशावादी तत्वों से देश को हमेशा बच के रहना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने बंगाल पश्चिम बंगाल में जो घटना हुई उस पर भी बात की। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय प्रवृत्ति के व्यक्तियों को कड़ी सजा देनी चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले की प्राचीर से बेहद भावुक हुए और उन्होंने कहा कि मैं आज लाल किले से एक बार फिर अपना दर्द व्यक्त करना चाहता हूं। एक समाज के तौर पर हमें महिलाओं के खिलाफ हो रहे अत्याचारों के बारे में गंभीरता से सोचना होगा। इसके खिलाफ आक्रोश है, मैं इस आक्रोश को महसूस कर सकता हूं। देश को, समाज को, राज्य सरकारों को इसे गंभीरता से लेना चाहिए। महिलाओं के खिलाफ आपराधिक की तत्वरित जांच होनी चाहिए। इन राक्षसी कृत्यों को अंजाम देने वालों को जल्द से जल्द सख्त सजा देनी चाहिए। ये विश्वास जगाने की जरूरी है। समाज से मैं ये भी कहना चाहूंगा कि जब महिलाओं पर बलात्कार और अत्याचार की घटनाएं होती हैं तो उस पर व्यापक चर्चा होती है, लेकिन जब ऐसी राक्षसी प्रवृत्ति के व्यक्तियों को सजा देने की बात आती है तो ऐसी खबरें नहीं दिखती, बल्कि एक कोने तक ही सीमित रहती हैं। समय की मांग है कि सजा पाने वालों पर व्यापक चर्चा की जाए ताकि ये पाप करने वाले समझ सके कि इन्हें फांसी होती है। मुझे लगता है कि ये डर ऐसे अपराधियों में पैदा करना बहुत जरूरी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवाओं के लिए भी काफी चीज काफी चीजें बताई। इसी पे आगे जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता जावेद खान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जावेद, आज पूरा देश अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है, आप आगरा में मौजूद हैं, कैसा माहौल है वहां पे बताइए।
जावेद, आवाज आ रही है आपको?
मनाया जा रहा है। हर कोई हर कोई यहाँ उत्साह में डूबा हुआ है। वहीं अगर बात करें ताजनगरी आगरा की तो ताजनगरी आगरा में भी स्वतंत्रता दिवस धूमधाम से मनाया जा रहा है। यहाँ पर ताजनगरी आगरा में पिछली बार जो कैप्टन शहीद गुप्ता जो यहाँ से ताजनगरी आगरा के निवासी थे वो शहीद हुए थे, उसको लेकर के यहाँ पर आज रैली निकाली गई है।
जी
एक बड़ी रैली यहाँ पर निकाली जा रही है। आपको दिखा दें साफ तौर से तस्वीरों में जिस तरह से जो महिलाएं भी है वो भी रैली में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। तमाम युवा यहाँ पर रैली में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। तो देखिए जिस तरह से आपको बता दें उत्साह है लोगों के अंदर, जो कैप्टन शहीद गुप्ता उनके परिवार के लोग यहाँ पर रैली में आकर के जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। और, और जिस तरह से जो हुजूम है रैली के अंदर वो देखते बन रहा है। और बात करें अगर तमाम विभागों की तो डी एम कार्यालय में भी, कलेक्ट्रेट में भी यहाँ स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। प्रशासन की बात किया तो प्रशासन प्रशासनिक अधिकारी भी यहाँ पर स्वतंत्रता दिवस मनाते दिखाई दे रहे हैं। जी
जी जावेद, जैसा कि हम देख रहे हैं कि काफी खुशी का माहौल है, आपने हमें दिखाया हमारे दर्शकों को कि आगरा में कितना रोमांच भरा है आज के दिन को लेके, और क्या कुछ तैयारियां हैं वहां पे, आप सुबह से वहां नजर बनाए हैं, ताजमहल के पास का क्या कुछ माहौल है?
बिल्कुल, देखिए अगर ताजनगरी आगरा की बात करें जिस तरह से एक बड़े देश भर से लोग यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं, विदेश से भी यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं, पर्यटक यहाँ घूमने के लिए आते हैं। अगर बात करें ताजमहल के आसपास की तो जहाँ जिस तरह से विदेशी यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं तो विदेशियों भी यहाँ पर जो है इस उत्साह का लुत्फ उठाते नजर आ रहे हैं।
जी
विदेशी भी यहाँ पर हिंदुस्तानी रंग में डूबे नजर आए। आपको दिखा दें तस्वीरों में जिस तरह से देखिए कैप्टन शहीद गुप्ता के परिवारजन यहाँ पर रैली निकाली है, एक बड़ी रैली यहाँ से निकाली जिस तरह से आप देखिए, और कैप्टन शहीद गुप्ता के साथ में के परिवार के साथ में और भी लोग यहाँ पर रैली में जाते यहाँ पर दिखा रहे हैं। तमाम युवा यहाँ पर रैली को मनाए हुए हैं। जिस तरह से आप ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, prime tv पर जो एक्सक्लूसिव तस्वीरें है इस वक्त की वो आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं किस तरह से यहाँ पर यहाँ पर लोगों के अंदर उत्साह लगातार बना हुआ है।
जी जावेद
और कुछ लोग भी हमारे साथ में इनसे भी बात कर लेते हैं।
जी
भैया आज स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे? क्या कहें? स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं, किस तरह से मना रहे हैं, कैसी रैली आपने निकाली है?
रैली निकाली है, तिरंगा यात्रा मॉडल शुरू हुई है, किसी भी स्तर से वहाँ जाएगी। कम से कम चार पाँच हजार युवा है और पूरी भीड़ है, वहाँ लगन है, पानी बढ़ गया है, फिर भी लगन खत्म नहीं हो रही है।
देखिए आपको बता दें लोग यहाँ पर उत्साह लगातार बना हुआ है, इतनी भारी बारिश के बीच लोगों के अंदर उत्साह बढ़ता दिखाई दे रहा है। जी
जावेद, तो भारी बारिश आपने बताया कि वहां हो रही है, ऐसे में भी किसी का उत्साह कम नहीं है। आने वाले पर्यटकों के लिए क्या कुछ इंतजाम है वहां पे?
बिल्कुल, पर्यटकों की बात की जाए तो पर्यटकों के लिए भी यहाँ पर खास इंतजाम देखने को मिल रहा है। जिस तरह से पुरातत्व विभाग जो है यहाँ पर निजाम बनाए हुए है, पर्यटकों को लेकर तमाम सुरक्षा चाक चौबंद व्यवस्था की गई है।
जी
प्रशासन की ओर से चाक चौबंद व्यवस्था है पर्यटकों को लेकर, उनके लिए खास इंतजाम यहाँ पर विदेशी के लिए भी किए गए हैं और विदेशी भी यहाँ पर हिंदुस्तान में रंगे हुए नजर आ रहे हैं। जी।
जी जी जावेद, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नजर बनाए रखिएगा, हम फिर आएंगे आपके पास। तो ये तस्वीरें आपने देखी आगरा की, हमारे संवाददाता ने दिखाई, जहां बारिश के बीच भी लोगों का उत्साह कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है। आज पूरा देश अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है और पूरा देश तिरंगा में नजर आ रहा है। चारों तरफ भक्तिमय गाने बज रहे हैं। तिरंगा, हर घर तिरंगा अभियान चलाया गया है, जिसके अंतर्गत सारे घरों के अंदर आप देख सकते हैं हर घर पे तिरंगा लहराया जा रहा है। सारी रोड तिरंगा में हो रही हो रखी है। पूरा देश आज भक्ति गानों से भरा हुआ है। इसके साथ आज प्रधानमंत्री ने लाल किले के प्राचीर से सभी देशवासियों को संबोधित किया और हर विभाग को लेकर छोटी से बड़ी सारी परेशानियों को लेकर उन्होंने संबोधित किया। अट्ठानवे मिनट का उनका आज का ये भाषण रहा, अभी तक का सबसे लंबा भाषण रहा। इसके साथ आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगातार ग्यारहवीं बार लाल किले पर ध्वजारोहण किया है। इससे पहले ये इससे पहले ग्यारह बार ध्वजारोहण का सिर्फ पंडित जवाहरलाल नेहरू के नाम पे था। उसके बाद दूसरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने हैं, जिन्होंने लगातार ग्यारह बार लगातार ग्यारह बार लाल किले पर ध्वजारोहण किया है। अट्ठानवे मिनट के अपने भाषण में उन्होंने सभी देशवासियों को प्रोत कर दिया। हर तारे में तिरंगे का नूर होगा, हर दिल में भारत माता का गुरूर होगा। ऐसी चिंगारी फिर भड़केगी कि हर तरफ बस देश प्रेम का शोर होगा। जय हिंद, जय भारत।
भारत सिंह ग्राम प्रधान व अजीत कुमार सचिव मिलक धुरैता पवासा संभल की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें विरलेश यादव प्रधान प्रतिनिधि व सतीश चंद्र सचिव करछली पवासा संभल की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
इफ्तिखार अंसारी प्रधान व असलम सचिव मिर्जापुर नसरुल्लापुर बहजोई संभल की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रमोद कुमार प्रधान व गौरव सागर सचिव अतरासी पवासा संभल की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। भारत सिंह ग्राम प्रधान व अजीत कुमार सचिव मिलक धुरैता पवासा संभल की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मुकेश गोयल ग्राम प्रधान पति व उत्कर्ष गुप्ता सचिव नगलिया पवासा संभल की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मोहम्मद हाशिम प्रधान पति व आकाश बाबू सचिव लहरा कमंगर पवासा संभल की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। हिमांशु कुमार मंगलमय उपाध्यक्ष Dhampur bio organics limited Asmoli Sambhal की ओर से आप सभी देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
अनुज कुमार तिवारी ग्राम प्रधान लालपुर प्रहलादा गिलौला श्रावस्ती की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अलखराम यादव प्रधान प्रतिनिधि फतुहापुर गिलौला श्रावस्ती की तरफ से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
डॉक्टर ओम प्रकाश चौधरी मुख्य चिकित्सा अधिकारी सुल्तानपुर की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। नंद कुमार A R T O Sultanpur की ओर से समस्त देशवासियों को अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।